omshanti. बाप दादा अटेंशन खिंचवाते, अब समय कम है तो पुरुषार्थ तीव्र करना है। ज्वाला स्वरूप याद द्वारा वायुमंडल को ऐसा शक्तिशाली बना दो कि आपके संबंध संपर्क में जो भी आत्मा आए वह भी सर्व किचड़ों से मुक्त बन जाए, अर्थात खुद को शांति और आनंद की अनुभूति कराए। तो बाप दादा तीव्र पुरुषार्थ के लिए यही अभ्यास हमें बताते कि अपने संकल्पों पर फुल स्टॉप लगाओ, संकल्पों की शक्ति को जमा करो। वही शक्ति ज्वाला स्वरूप याद का आधार है। तुम बच्चों के पास विशेष पवित्रता की शक्ति है, उस शक्ति का यूज करो, खुद को न्यारा और प्यारा अनुभव करो। कर्म में आना, संबंध संपर्क में आना जैसे सहज लगता है, ऐसे ही न्यारे और प्यारे बनना सहज हो। तो यही अंतिम समय है, अंतिम पुरुषार्थ का समय है। बाबा कहते अंतिम स्टेज आप बच्चों की ऐसी हो जो अति के समय एक सेकंड में अंत हो जाए। तो यही लास्ट स्टेज का पुरुषार्थ है कि खुद को सेकंड में न्यारा और प्यारा बना लो। तो मधुबन घर से तीव्र पुरुषार्थ के लिए इस अगस्त मास में विशेष अटेंशन खिंचवाया गया। ज्वाला स्वरूप याद द्वारा वायुमंडल को शक्तिशाली बनाओ। परम प्रिय अव्यक्त मूर्त मात पिता बाप दादा के अति स्नेही सदा अपनी श्रेष्ठ शुभ व कल्याण की वृत्ति द्वारा शक्तिशाली वायुमंडल बनाने वाले संकल्पों की ट्रैफिक को सेकेंड में स्टॉप कर ज्वाला स्वरूप याद का अनुभव करने वाले लाइट हाउस माइट हाउस स्थिति में रहने वाले विश्व सेवाधारी निमित्त टीचर बहिने तथा देश विदेश के सर्व ब्राह्मण कुलभूषण भाई बहने ईश्वरीय स्नेह संपन्न मधुर याद प्यार स्वीकार करना जी।
बाद समाचार मीठे बाबा का हम बच्चों प्रति विशेष इशारा है कि बच्चे वर्तमान समय संगठित रूप में ज्वाला स्वरूप याद की आवश्यकता है। इससे ही वायुमंडल शक्तिशाली बनेगा, निर्बल आत्माएं शक्ति संपन्न बनेंगी, सभी विघ्न सहज समाप्त हो जाएंगे। तो अभी आप सभी बाबा के बच्चों को अपने महान तपस्वी रूप द्वारा स्व कल्याण के साथ साथ विश्व कल्याण के निमित्त बनना है। जैसे सूर्य की किरणें चारों ओर फैलती हैं, ऐसे मास्टर सर्वशक्तिमान की स्टेज पर स्थित रहे सर्व शक्तियों व विशेषताओं रूपी किरणों द्वारा चारों ओर शक्ति फैलानी है। इसके लिए कर्म में आते, विस्तार में आते, रमणीकता में आते, संबंध संपर्क में आते न्यारा रहना है। जैसे संबंध व कर्म में आना सहज है, ऐसे ही न्यारा होना भी सहज हो। अति के समय एक सेकंड में अंत हो जाए, यही है लास्ट स्टेज का पुरुषार्थ। अति के समय एक सेकंड में अंत हो जाए, यही है लास्ट स्टेज का पुरुषार्थ। अभी अभी अति संबंध में आए और अभी अभी न्यारे, जैसे लाइट हाउस में समा जाएं। इसी अभ्यास से लाइट हाउस माइट हाउस स्थिति बनेगी और अनेक आत्माओं को साक्षात्कार होंगे। यही प्रत्यक्षता का साधन है। बोलो, हमारी मीठी बहनें ऐसा ही लक्ष्य रख सच्चे दिल की साधना करते सबको शक्तिशाली याद में रहने की विधियां सिखा रही हो ना। समय कितना फास्ट गति से अपनी नई नई रंगत दिखा रहा है। प्रकृति की हलचल के समाचार भी सुन रहे हो। बाबा कहते बच्चे हलचल के वातावरण में अचल रहने का अभ्यास करो। विशेष अटेंशन खिंचवाते बाबा प्रकृति की हलचल के समाचार सुन रहे हो। बाबा कहते बच्चे हलचल के वातावरण में अचल रहने का अभ्यास करो।
सर्वशक्तिमान साथी को सदा साथ रख एक रस साक्षी स्थिति द्वारा हर परिस्थिति में विजयी बनना और बनाना है। सर्वशक्तिमान साथी को सदा साथ रख एक रस साक्षी स्थिति द्वारा हर परिस्थिति में विजयी बनना और बनाना है। अभी बातों के विस्तार में जाने के बजाय सेकेंड में फुल स्टॉप लगाने का अभ्यास करते चलो। मन और बुद्धि को कंट्रोल करने की ब्रेक पावरफुल हो, तब बुद्धि की शक्ति व कोई भी एनर्जी वेस्ट नहीं जाएगी, जमा होती रहेगी। अभी सेवाओं के साथ साथ सभी को अपनी अचल अडोल एक रस खुशनुमा स्थिति बनाने का विशेष लक्ष्य रख आगे बढ़ना है। करण करावनहार बाबा अपने बच्चों को निमित्त बनाए अच्छे से अच्छी सेवा कर रहा है। हमें सिर्फ बाबा का राइट इंस्ट्रूमेंट बनना है। बाकी आप सभी प्यारे बाबा की विचित्र लीलाओं को देखते परिवर्तन की इस बेला में स्वपरिवर्तन का लक्ष्य आगे बढ़ रहे हो, बढ़ते चलो। बाबा अव्यक्त वतन से हर बच्चे की वंडरफुल पालना कर रहे हैं। नए नए बच्चों के अनुभव सुनते दिल से यही निकलता, वाह बाबा वाह, वाह आपकी विचित्र लीला वाह, कैसे गुप्त रूप से अपनी स्थापना का कार्य संपन्न करा रहे हो। शुक्रिया बाबा, आपका शुक्रिया। अच्छा, आप सभी खुश मौज में होंगे। सभी को बहुत बहुत याद प्यार। ईश्वरीय सेवा में bk रतन मोहिनी दादी जी। तो दादी जी को निमित्त बनाया बाबा ने। हम बच्चों को हर मास तीव्र पुरुषार्थ करने के और विशेष अटेंशन देने के। तो दादी यही अटेंशन खिंचवाती कि अब समय कम है। प्रकृति की हलचल के समाचार सभी सुनते रहते हैं, पर हलचल के समय में अचल रहने का अब अभ्यास करो। सर्वशक्तिमान बाबा को साथी बनाकर साथ रखकर अचल अडोल एक रस साक्षी स्थिति बनाकर हर परिस्थिति पर विजय प्राप्त करना है और सभी को कराना है। तो यही आशा बाबा की हम बच्चों से कि ज्वाला स्वरूप याद द्वारा वायुमंडल को अब शक्तिशाली बनाना है। यह अगस्त मास विशेष दादी प्रकाश मणि जी को समर्पित है। दादी जी की अव्यक्ति मास पर हम विशेषताओं को, शिक्षाओं को, गुण तथा त्याग तपस्या को जानकर अर्थात मनन चिंतन कर उनके समान बनने का तीव्र पुरुषार्थ करें। तो दादी जी की क्लासें सुनना, दादी जी की त्याग तपस्या के बारे में जानना और उस पर मनन चिंतन कर उनके अनुसार पुरुषार्थ करना, यही बाबा हम बच्चों से विशेष आस रखते हैं। अच्छा, omshanti.